हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाले अंडे से बना हुआ एक नया रेसिपी, जिसे देखकर आप पहचान नहीं पाओगे ये अंडे से बना है या फिर पनीर से बना है। तो आइए फटाफट से बिना देर के इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर। तो सबसे पहले एक बड़ा सा बर्तन या फिर बाउल ले लीजिए और यहाँ पे स्पून की सहायता से एक एक करके अंडों को तोड़ करके ऐड कर लीजिए। मैं यहाँ पे छः अंडों का इस्तेमाल की हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं, अंडे में भारी मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है और प्रोटीन हमारे सेहत के लिए बहुत ज़रूरी होता है। स्पेशली बच्चों के लिए तो प्रोटीन सबसे ज़रूरी होता है। तो तो हमें डेली एक अंडे अपनी डाइट में शामिल करनी ही चाहिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सारे अंडों को एक एक करके तोड़ लिया है। अब हम इसमें आधा चम्मच यानी कि बिल्कुल चुटकी भर नमक ऐड कर देंगे। स्पून या फिर विस्क की सहायता से इसे लगातार फेंट लेनी है ताकि अंडे का येलो वाला पार्ट और वाइट वाली पार्ट दोनों अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से फेंट लिया है अंडे को। अब हम चलते हैं स्टीम की तरफ। तो स्टीम के लिए एक पतीला या फिर भगोना ले लीजिए, इसमें आधा ग्लास पानी ऐड कर दीजिए। फ्लेम को लो रखिए। अब मैं पतीले के पेंदी में एक प्लेट ऐड कर दूंगी। आपके पास स्टैंड है तो उसका इस्तेमाल कर लीजिए। अब आप कोई सा भी कटोरा या फिर मोल्ट या फिर कोई बर्तन ले लीजिए, उसमें फेंटे हुए अंडे को ऐड कर दीजिए इस तरीके से और कवर करके पाँच मिनट तक छोड़ दीजिए। फ्लेम को लो रखिए। तो पाँच मिनट हो चुका है, चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे अंडा जो है बिल्कुल फ्लॉपी हो चुका है, यानी कि अंडा जो अच्छे से पक चुका है। अब हम इसे चाकू की सहायता से चारों तरफ कट कर लेंगे और इसे पलट करके निकाल लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने बर्तन से अंडे को अलग कर लिया। अब आप चाकू की सहायता से अपने मनचाहे आकार का पनीर के शेप में आप कट कर सकते हैं। तो मैंने इसे पनीर के शेप में कट कर लिया है। इसे देखकर कोई नहीं कह सकता ये दूध से बना है पनीर या फिर अंडे से बना है। तो हमारी अंडे से पनीर बनकर रेडी है। तब हम चलते हैं अंडा करी की प्रोसेस में। तो यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ के टमाटर चॉप्ड कर लिया है, आठ से दस लहसुन लिया है, तीन से चार हरा मिर्च, दो बड़े साइज़ का प्याज कट कर लिया है। अब हम सबसे पहले प्याज को बारीक पीस लेंगे। मिक्सी के जार में प्याज को ऐड कर देनी है और एक टेबल स्पून पानी ऐड करनी है। ढक्कन लगाकर पेस्ट के रूप में तैयार कर लेना है। तो ये देखिए हमारा प्याज जो है अच्छे से पीस चुका है। अब हम पैन को अच्छे से गर्म कर लेंगे, इसमें तेल ऐड कर देंगे। तेल को भी अच्छे से गर्म कर देंगे ताकि एक्स्ट्रा फ्लेवर जो है बाहर निकल जाए। आधा चम्मच जीरा मिर्च ऐड कर देंगे, छिला हुआ लहसुन ऐड कर देंगे, दो लाल मिर्च ऐड कर देंगे और इसे अच्छा हल्का सा भून लेंगे। अब आप यहाँ पे प्याज ऐड कर सकते हैं और फ्लेम को मीडियम रखना है। प्याज को लगातार चलाते हुए हल्का सा गोल्डन कलर आने तक इसे भून लेनी है। आप चाहें तो प्याज को प्रेशर कुक कर सकते हैं, बट मैं इसे प्याज को सिंपल वे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज जो अच्छे से पक चुका है, इसका कलर जो है चेंज हो चुका है। यहाँ पे आप ऐड कर दीजिए कटा हुआ टमाटर और हरा मिर्च। इसे अच्छे से मिक्स कर लेनी है और साथ ही ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेना है, फ्लेम को लो रखना है और लगातार चलाते हुए दो मिनट तक मसालों को अच्छे से भून लेनी है।
तो यहाँ पे मसाले लगभग 50 परसेंट पक चुके हैं, इसमें थोड़ी सी पानी ऐड कर देंगे और वापस हम मसालों को कवर करके फिर से पकाएँगे। तो मसालों को कवर कर दिए हैं, फ्लेम को लो रखना है, दो मिनट के लिए पकानी है। तो दो मिनट हो चुका है, ये देखिए हमारे मसाले अच्छे से पक चुके हैं, बिल्कुल रेड कलर का हो चुका है। अब हम इसमें पनीर को ऐड कर देंगे, यानी कि अंडे का पनीर ऐड कर देंगे। इसे भी मसालों के साथ थोड़ी सी भून लेंगे। तो ये देखिए मैंने पनीर को भी अच्छे से भून लिया है। तो फाइनली अब मैं ग्रेवी के थिकनेस के अकॉर्डिंग एक गिलास पानी ऐड कर दूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। फ्लेम को मीडियम रखूँगी और कवर करके दो मिनट पका लूँगी। तो दो मिनट बाद हमारा न्यू स्टाइल का अंडा करी जो है बनकर रेडी है। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। तो दो मिनट हो चुका है, आइए चेक कर लेते हैं। ये देखिए पानी में अच्छे से उबाल आ रहा है, ग्रेवी भी अच्छे से पक चुकी है। तो हमारा अंडा करी जो है बनकर रेडी है। आप इस रेसिपी को रोटी, चावल, पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी है। मैंने इसे बिल्कुल सिंपल वे में कम मसालों और कम तेल के साथ बनाकर रेडी किया है। ये बहुत जल्दी बन जाता है, बिल्कुल 10 से 15 मिनट में बनकर रेडी हो जाता है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अगर अच्छी नहीं लगी हो तो वीडियो को डिसलाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले सारे नए अपडेट्स सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो फाइनली यहाँ पे मैं वीडियो को एंड करने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, प्लीज़ हमें सपोर्ट कीजिए, वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।